जुडिशरी ने भी इस बार थोड़ी सी सीमा लांघी है। प्रशासन ने उन दंगाइयों पर कार्यवाही की और बिना सोचे समझे मिलॉर्ड ने कह दिया एथनिक क्लिनसिंग। किसकी हो रही है एथनिक क्लिनसिंग? हिंदुओं की हुई है, उस पर चिंता नहीं है मिलॉर्ड को। इसलिए मैं समझता हूं समाज के सभी वर्गों को मिलकर यह सोचना चाहिए कि मेवात को ब्रजमंडल बने रहने देना है, भगवान कृष्ण की धरती रहने देना है, प्रेम और सौहार्द की धरती बनाना है या जिहादियों का एक सेंचुरी बनाना है, ये विचार करना पड़ेगा। हाँ, एक बात ध्यान दिलाना चाहूंगा, चार साल से हमारा ये जागरण चल रहा है, वहां के तथ्यों को सामने ला रहे हैं। उसके बाद ही पुलिस की हिम्मत हुई है वहां घुसने की, उनको जरूरत महसूस हुई, वरना वो पिटकर आ रहे थे। हमारी यात्राओं के कारण से ही आज वहां लॉ एंड ऑर्डर है, भारत के कानून का अस्तित्व वहां पर है, वहां मौलवी की नहीं कानून की चलती है, ये स्थापित होने जा रहा है।
पुलिस एक्शन ठीक चल रहा है?
बहुत सही दिशा में जा रहे हैं। अभी कसर है, वो पूरी होनी चाहिए थी, इसलिए हमने एनआईए की जांच की है, क्योंकि पुलिस प्रशासन की कुछ सीमाएं रहती हैं, एनआईए उन सीमाओं से पार है। कई अपराधी राजस्थान में जाकर छिप गए हैं और सबको पता है जहां कांग्रेस की सरकारें हैं वो इन आतंकवादियों को प्रश्रय देती हैं, राजस्थान दे रहा है, इसलिए उनको बाहर निकालना ये एनआईए ही कर सकता है। आज भी हमारी मांग है जो कार्यवाही बची है वो एनआईए को करने दें। किसी व्यक्ति से कार्यवाही को नहीं जोड़ना चाहिए। कार्यवाही में कोई कमी है ऐसा मुझे नहीं लग रहा, और ये सरकार है तभी कर पा रही है। कांग्रेस सरकारों ने तो उनको बढ़ावा दिया है ना, कांग्रेस के एमएलए ने ही तो भड़का, भड़काया था मामन खान ने, तो इसलिए मैं समझता हूं ये उम्मीद कांग्रेस सरकारों से तो नहीं की जा सकती। ये कर रहे हैं, कम कर पा रहे हैं, ये जरूर है, लेकिन बहुत अच्छी कार्रवाई की है, ये हमारा मानना है।
आपके जाने से तो माहौल नहीं बिगड़ेगा।
माहौल हो सकता है मेरे बोलने से भी बिगड़ रहा हो, आप ऑन एयर करेंगे ना तो हो सकता है ये सुनकर कुछ लोग बिगड़ जाएं। तो अब ये आपको विचार करना है कि ये ऑन एयर करना है कि नहीं करना। मेरे जाने से क्या वो भारत की धरती नहीं है? क्या मैं वहां जाना इसलिए बंद कर दूं कि कुछ लोग पसंद नहीं करेंगे? मुझे लगता है ये चिंतन जिस दिन देश में शुरू हो गया वो पक्का पाकिस्तान हो जाएगा और उसी तरह का दृश्य बनेगा जो जिन्ना ने कहा था, आइदर डिवाइड इंडिया और I will destroy India. They want to destroy our Mewat, our Brijmandal, the land of Lord Krishna, the land of Shiva. ये हम नहीं होने देंगे।
वहां पे क्या होना चाहिए?
वहां पर प्रेम और सौहार्द होना चाहिए, जिहादियों की नहीं चलनी चाहिए। वहां भारत का संविधान सबसे ऊपर होना चाहिए, भारत के कानून का पालन सभी नागरिकों के द्वारा करना चाहिए, वो चाहे किसी भी धर्म के हों। नाक का सवाल नहीं है, ये वहां के समाज की एक धार्मिक आवश्यकता है।
हमने नहीं निकाली, पहले से चल रही है। और जब 31 जुलाई की हिंसा के कारण से वो यात्रा रुकी तो वहीं के समाज ने तय किया कि हम इस अधूरी यात्रा को पूरा करेंगे। सर्वपाल पंचायत हुई और वहाँ पर यह निर्णय हुआ कि ये यात्रा हम करेंगे। अब प्रश्न आता है कि जी ट्वेंटी भी होने वाला है। मेवात के अंदर पुलिस प्रशासन और बाकी प्रशासन का ऑपरेशन भी चल रहा है जिहादियों के विरोध में जो दंगाई थे। हम उसमें भी बाधा नहीं डालना चाहते और इसके कारण से हमने तय किया है कि वहीं के लोग यात्रा को निकालें। उन्होंने कहा यात्रा हम निकालेंगे और बाकी प्रदेश भर के लोग वहाँ पर नहीं जाएँगे, वो कुछ और कार्यक्रम करेंगे। पूज्य साधु संत और वहाँ के समाज के प्रतिष्ठित लोग इस यात्रा को करने वाले हैं। हमने उन सबको कहा है कि वहाँ की सेंसिटिविटी को ध्यान में रखते हुए वो इस बार आग्रह ना करें। यात्रा होगी, अवश्य होगी। हम नहीं गए तो यात्रा नहीं होगी, ये भ्रम किसी को नहीं पालना चाहिए। वहाँ का समाज जब करने में सक्षम है उन्हें करने देनी चाहिए।
आप जाएँगे?
हाँ, मैं जाऊँगा। वहाँ के समाज ने ही आग्रह किया है कि मुझे आना चाहिए, मैं जाने वाला हूँ।
आपको नहीं लगता कि माहौल बिगड़ सकता है, इस तरह की हिंसा हुई थी? कुछ असामाजिक तत्व सक्रिय हो सकते हैं फिर से?
वास्तव में क्या है कि केवल हमने तीन नारे लगाए थे, जय श्री राम, वंदे मातरम, भारत माता की जय। अगर इससे कोई भड़कता है तो कोई किसी भी चीज से भड़क सकता है। एक टाइम वो था जब कश्मीर घाटी में भारत माता की जय बोलने पर लोग गोलियाँ चला देते थे, तिरंगा फहराने पर बम चला दिया करते थे। तो किस चीज से माहौल खराब होगा? माहौल खराब हुआ रामनवमी के जुलूस पर भी, जब मैं जुलूस निकाल रहा हूँ और उन्होंने कहा कि नहीं, आप मेरी मस्जिद के सामने से नहीं निकाल सकते। तो क्या हम माहौल खराब होने के डर से अपने सारे धार्मिक कृत्य बंद करके घर में बैठे रहें? मुझे लगता है ये जिम्मेदारी दूसरे समाज की भी है, उनके नेताओं की भी है, उनको भी विचार करना चाहिए। कोई मेरे कपड़े से भड़कता है, कोई मेरे जय श्री राम से भड़कता है, कोई भारत माता की जय से भड़कता है। इसी भड़कने के डर से हमने भारत का विभाजन स्वीकार किया। मुझे लगता है अब सेंसिटिविटी वहाँ आनी चाहिए। मैं फिर कहूँगा, माहौल शब्दों से नहीं बिगड़ा। कृपया ये नैरेटिव मत बनने दीजिए।
वहाँ सौ गाँव हिंदू शून्य हो गए, हिंदू पलायन कर रहे हैं, सभी जाति के ध्यान कर लेना। जो पलायन करने वाले हैं वो केवल एक बिरादरी के थे, ऐसा नहीं है। सभी बिरादरियों के लड़कियों को उठाया गया, सभी बिरादरियों के लोग वहाँ से भागे हैं, सभी के मंदिर और आर्य समाज का भी वो जो जहाँ पर हवन होता था उन सब स्थानों को भी उन्होंने अपवित्र किया है बार-बार। इसलिए मैं समझता हूँ हमें चिंता इस बात की करनी चाहिए, एक नारे से भड़केंगे क्या? बिट्टू बजरंगी ने जो कहा गलत कहा, हमने स्वयं उसकी भर्त्सना की है, लेकिन वो तो दो दिन पहले कहा, जो तैयारियाँ थी वो तो कई दिन पहले की थी। मोनू मानेसर का नाम लिया जा रहा है, क्या कहा उसने? मैं यात्रा पर आ रहा हूँ, आप भी आइए। वो कोई अपराधी नहीं है, उसके खिलाफ कोई चार्जशीट नहीं है, उसके बावजूद ये काम हुआ। ये दोनों तो बहाना है, असली मकसद हिंदू को जलाना है। और हिंदू शून्य बना देंगे क्या? क्या उसको पाकिस्तान बना देंगे? ये चिंता समाज के सभी वर्गों की होनी चाहिए। सवाल देशभक्ति का नहीं है। कोई कह सकता है कि मैंने तिरंगा लगाया है और तिरंगा हाथ में लेकर मैंने अभिषेक का गला काटा है। अब आप तय करें वो देशभक्ति है या क्या है। निश्चित तौर पर पत्थर बरसाने वाले, बम बरसाने वाले, पुलिस वालों के ऊपर गोलियाँ चलाने वाले, दो होम गार्ड्स को मारने वाले, डीएसपी को कुचलने वाले, वो देशभक्त हैं क्या? ये निर्णय आप सबको करना चाहिए।
अच्छा उनकी मंशा क्या लग रही है आपको?
हिंदू शून्य बनाना, दारुल इस्लाम में परिवर्तित करना, आखिर यही कश्मीर में नारे नहीं लगते थे क्या? यही सोचकर तो वहाँ से हिंदुओं का नरसंहार किया था।